और वहीं दिल्ली के लाल किले के पास अंगूरी बाग इलाके में फायरिंग की वारदात सामने निकल कर आई है, जहां दो स्कूटी सवार युवकों की आपस में टक्कर होने के बाद झगड़ा इतना बढ़ गया कि दोनों गुटों में छह से सात राउंड फायरिंग हुई। इस फायरिंग में तीन लोगों के घायल होने की खबर मिली है। तीन लोगों में से दो पीड़ितों को एलएनजेपी अस्पताल और एक पीड़ित को ट्रॉमा सेंटर में भर्ती कराया गया है। सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर छानबीन शुरू कर दी है और आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज को अपने कब्जे में ले लिया है। फिलहाल पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है।
बस मैं वाइफ के साथ घर जा रहा था, सामान लेके आ रहे थे हम, जामा मस्जिद गए थे खाना वगैरह खाने, वहाँ से घर जा रहे थे तो दो बंदे स्कूटी पे आ रहे थे, उन्होंने सामने से आके गाड़ी ठोक दी। मोबाइल पे बात कर रहा था वो बंदा जो था, तो उन्होंने बदतमीज़ी शुरू कर दी, वाइफ के साथ थे। मैंने उनसे कहा भाई गाड़ी सही करा दो या तो, उन्होंने कहा गाड़ी वाड़ी तो हम सही कराएंगे नहीं, और बदतमीज़ी करने लगा, कहने लगा अपने भाई को फ़ोन कर रहा हूँ, उससे फ़ोन पे बात कराई, वो उधर से वाइफ को भी गालियाँ बक रहा, स्पीकर ऑन कर रखा और मुझे भी गालियाँ बक रहा। तो उसके बाद हमारी उनसे हाथापाई हो गई, बात ख़त्म हो गई थी। फिर उन्होंने जिनको फ़ोन करा था वो बंदे आए, उन्होंने आके धक्का मुक्की शुरू करी, वहाँ झगड़ा हो गया। फिर।
delhi police के नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट ने जो ये परसों रात मंडे 31 जनवरी का इंसिडेंट अंगूरी बाग इलाके का रोड रेज का, जिसमें कि फायरिंग हुई थी, तीन लोग इंजर्ड थे, ये सॉल्व कर लिया है रिकॉर्ड वक्त में 24 घंटे के अंदर अंदर तीन लोग गिरफ्तार हैं और इसमें जो कंट्री मेड वेपन था जिससे कि फायर हुआ था वो भी बरामद कर लिया गया है। घटना मंडे रात की 9 बजे के आसपास की है। 9 से 10 के बीच में एक शाहिद हैं, मोहम्मद शाहिद, जो कि अंगूरी बाग के रहने वाले हैं, अपनी वाइफ के साथ बाहर कहीं खाना खा के आ रहे थे। उनके साथ एक अननोन बाइक की टक्कर हुई। वो लड़कों ने साथ ही साथ जो पैसे, क्योंकि इसमें नुकसान हुआ था, इसकी बात करते करते झगड़ा शुरू कर दिया। उन्होंने फ़ोन किया और अपना कहीं यमुना पार से सीलमपुर इलाके से लड़कों को बुलाया, जो कि फ़ोन पे ये बता रहे थे। दो बाइक स्कूटी वहाँ पर आई जिसमें कि तीन चार लड़के थे। उन्होंने जब वहाँ पर लोग इकट्ठे हो गए थे अंगूरी बाग के, क्योंकि हमारे जो कंप्लेनेंट है शायद वो इलाके के ही थे, तो इसी कोमोशन के बीच में जो बाहर से लोग आए थे उन्होंने कहीं गन निकाली और ये पब्लिक पे फायर करते करते वो वहाँ से कट निकल गए।
हम इस समय मौजूद हैं नॉर्थ दिल्ली के अंगूरी बाग इलाके में, जहां पर देर शाम कुछ बदमाशों ने एक महज छोटी सी रोड रेस की घटना में आठ राउंड फायरिंग कर दी, जिसमें तीन लोगों को गोलियां लगी हैं, जिसमें एक गंभीर रूप से घायल बताया जा रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए कुछ चमचमजीद भी मौजूद हैं और साथ ही साथ उनके परिवार के लोग भी मौजूद हैं। उनसे जानते हैं आखिर क्या माजरा था। मैं आप सर अपना नाम बताइए,
मेरा नाम मोहम्मद अरीब है।
क्या ये पूरा मामला था?
मामला सिर्फ इतना सा था कि मेरे चाचा वो आ रहे थे दरियागंज से, कुछ लोग इधर दूसरी तरफ से आए, दो लोग थे वो स्कूटी पे और वो कॉल पे थे एक्चुअली, और उन्होंने मेरे चाचा की स्कूटी में अपनी स्कूटी दे मारी और मेरे चाचा, जिसमें मेरी चाची बैठी हुई थी, उनके पैर में भी चोट लगी। उसके बाद वो अपनी वो दिखाने लगे और कॉल पे बात करा के गालियाँ बकवाने लगे। उन्होंने मेरी चाची को भी गालियाँ बकी, तो मेरे चाचा को अपनी वाइफ के ऊपर ऐसा सुनता देख के गुस्सा आ गया, तो उन्होंने उनके और मोहल्ले वालों को जब पता चला, आसपास के लोगों ने कि मतलब लेडीज़ के ऊपर ऐसी बातें हो रही हैं, तो उन्होंने और उन पे एक दो मार दिया। तो उन्होंने फिर बातचीत ये हुई कि आप हमें पैसे दे दीजिए, हम अपनी गाड़ी स्कूटी ठीक करा लेंगे, मेरे चाचा की गाड़ी में बहुत काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो उन्होंने कि वो तय हो गया, तो उन्होंने कॉल करी, कॉल पे कुछ लोग आए पीछे से और उन्होंने आके सीधे मेरे चाचा का गिरेबान पकड़ लिया। और जो मतलब जब अब लोगों को देख के मोहल्ले वाले जो भी आसपास जमा लोग थे, उन सबने उनको दबोच लिया। उन सबको समझाने लगे कि भाई आप ऐसा क्यों मार रहे हैं, कुछ ने उनके मारा भी एक आध कुछ लोगों ने। तो इतने में पीछे से उनमें से ही एक आया, उसने पीछे से आके फायरिंग चालू कर दी।
कुल कितने राउंड फायरिंग हुई होगी?
लगभग चार से छः राउंड फायरिंग हुई है, जिसमें तीन लोगों के लगी है गोलियाँ।
कितने लोग थे वो लोग?
वो लगभग पांच लोग थे, दो पहले आए थे स्कूटी पे, उसके बाद बाद में उन्होंने जो बुलाए थे वो तीन लोग थे या चार लोग आए थे शायद वो।
हमारे साथ एक चश्मदीद महिला भी मौजूद है जो उस समय उनके साथ थी, उनसे जानते हैं आगे क्या हुआ है। मैम, अपना नाम बताइए।
वरीशा।
वरीशा जी, ये बताइए कि क्या पूरा मामला था ये?
सर, हम दरियागंज से आ रहे थे, मियाँ बीवी दो लड़के आ रहे थे जो कॉल पे बात कर रहे थे। उन्होंने देखा नहीं और स्कूटी पे हमारी टक्कर हो गई, जिससे हमारी स्कूटी डिसबैलेंस होकर गिर गई और मेरा पैर उसमें फंस गया। स्कूटी जैसी साइड में हुई हमारी तो वो लोग गाली गलौज करने लगे, काफ़ी बदतमीज़ी करने लगे, गुंडों टाइप लोगों की तरह। चौड़े होने के लड़के ही थे वो, ज़्यादा एजेड भी नहीं थे वो। तो उन्होंने उन्होंने समझाया भी कि भाई मेरे को पैसे दे दो, जो स्कूटी पे मेरा डैमेज हुआ है उसका, तुम तुम चले जाओ। इन्होंने उसकी स्कूटी की चाबी भी निकाल ली थी। काफ़ी भीड़ इकट्ठा हो चुकी थी हमारी। वो लोग बदतमीज़ी करने लगे, फ़ोन मिला दिया उन्होंने फ़ौरन किसी को और वो गाली बकने लग गया फ़ोन पर मुझे ही कि नहीं, मैं हमने उनसे कहा आप उनको सामने बुला लीजिए, गाली मत बको। तो मेरे हस्बैंड को थोड़ा गुस्सा आ गया उन पर, तो उन्होंने कहा आप इनको सामने बुला लो, जो भी कोई है इसको सामने बुला लो। फिर मोहल्ले वाले वगैरह सब इकट्ठे हुए तो जो उनको मारने लगे तो हम हटाने लग गए कि मारो वारो कोई कुछ नहीं किसी को भी। यहीं केस क्लोज हो गया, हम घर जा रहे थे, इतने में चार बाइक वाले और आए, उन्होंने जिनको कॉल करी थी उनको बुला लिया अपने साथ और वहीं पीछे फायरिंग हो गई। मेरे भाई के भी गोली लग गई, जो मेरे बड़े जेठ हैं उनको, उनके भी रांग पे लग गई फायरिंग, और एक लड़के को भी लग गई और एक और है जिनको भी उनके वो सीरियस हालत में है।
तो आप देख सकते हैं कि एक महज छोटी सी रोड रेस की घटना में कुछ लोग इतना गुस्से में भर जाते हैं कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि यही वो एक जगह है जहाँ पे कुछ लोग मामूली कहासुनी होने के बाद इस साइड से दौड़ते हुए आते हैं और यहाँ पर आके वो फायरिंग करते हैं। आखिरकार एक छोटी सी महज सी स्कूटी की घटना से इतना बड़ा रूप ले लिया कि लोगों को गोलियाँ चलानी पड़ गई। कैमरा पर्सन महेंद्र के साथ एम आसिफ बॉबी, जनता न्यूज़, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app available on Google Play and App Store. Download it now.